नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं focus Study With Abhi में। तो चैंपियन जीके सीरीज आज हमारा जो है सेकंड लेक्चर होने वाला है और आप सभी को पता है कि चैंपियन जीके सीरीज में जो अभी लेटेस्ट पैटर्न चल रहा है टीसीएस के, अभी 2022 में जितने भी पेपर टीसीएस ने कंडक्ट करवाए हैं, चाहे आपका रेलवे हो चाहे आपका एसएससी सीजीएल 2021 का जो भी पेपर हुआ था, सारा कुछ मैंने पूरा कंटेंट एनालिसिस करके हर टॉपिक वाइज, अगर देखिए जिनको बहुत डिटेल में नहीं पढ़ना है या फिर कम टाइम में जो अभी पैटर्न चल रहा है, जो अभी ट्रेंड चल रहा है उसके अकॉर्डिंग अगर तैयारी करनी है, चाहे आप एसएससी के हो चाहे आप रेलवे की तैयारी कर रहे हो, तो भाई वन स्टॉप सॉल्यूशन आपको यहाँ पर चीज़ें मिल रही है। तो चलिए आज की क्लास नंबर टू स्टार्ट करते हैं। जो लोग भी अभी तक अगर टेलीग्राम ग्रुप से नहीं ज्वाइन किए हैं तो आप इससे ज्वाइन कर लें। Focus study with Abhi small letter में आपको केवल लिखना है और इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और आपसे मेरा नम्र निवेदन है कि पार्ट वन जो क्लास नंबर वन हुआ है फेस्टिवल, जितने भी अभी लेटेस्ट एग्जामिनेशन हुए थे, जो जो क्वेश्चन फेस्टिवल से पूछे गए हैं एसएससी रेलवे में और करंट में अभी जितने भी फेस्टिवल स्टेट के द्वारा आयोजित किए गए, जो आपके टीचर्स हमेशा ही पूछती है, वो सब कुछ मैंने एक जगह ही कंबाइन कर दिया है। कम से कम एक सौ पच्चीस, एक से एक सौ पच्चीस कम से कम फेस्टिवल मैंने विथ ट्रिक आपको चीज़ें याद करवा चुका हूँ, ठीक है। तो ज़रूर देखें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास आर्ट एंड कल्चर का काफ़ी इंपॉर्टेंट है और मैं अभी आपका जो जो टॉपिक करवा रहा हूँ टफेस्ट टॉपिक, ठीक है, टफ इन द सेंस कि जिनको याद करना थोड़ा सा कठिन हो जाता है, इसलिए तो भाई आपसे मेरा बस इतना आपसे रिक्वेस्ट है कि एज ए मोटिवेशन आपको वीडियो को लाइक करना है, अगर अच्छा लगता हो कंटेंट तो, और अपने दोस्तों तक शेयर करें, और जो लोग को भी फ़ायदा हो रहा तो एक बार कमेंट हमें ज़रूर करिएगा, क्योंकि देखिए आपका एक एक कमेंट मेरे मोटिवेशन के लिए काम करता है, ताकि ऐसे कंटेंट और भी अच्छी तरह से मैं आपको प्रोवाइड कर सकूँ। चलिए, चाहे आप देख सकते हैं इनमें से किसी भी एग्जामिनेशन की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा ये सीरीज। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करने वाले हैं टेंपल की। देखिए कुछ फैक्ट यहाँ पर मैं आपको ऐसा आपको बताना चाहूँगा कि जो मंदिर की जो निर्माण की जो प्रक्रिया स्टार्ट हुई थी, आपसे पूछा जाता है एग्जामिनेशन में, तो ये आप बोलेंगे मौर्य काल से, ठीक है। आप क्या बोलेंगे, मौर्य काल से जो है आपके मंदिर निर्माण की प्रक्रिया शुरू हो गई थी। और अगर आपका सवाल थोड़ा सा अगर टिपिकल कर किया जाए तो आपसे पूछा जाएगा कि जो आ, मंदिरों की जो डिज़ाइन, जो मतलब कि डिज़ाइनदार मंदिर, ठीक है, जैसे कि गुंबदकार हो गए, उसके गेटों की खूबसूरती, मतलब कि उसका सुंदरता पे ज़्यादा ध्यान देने लग गया था कब से, जो वहाँ के आर्किटेक्चर थे, तो वो आपका गुप्त काल से, ठीक है। तो मंदिर निर्माण कब से स्टार्ट हुआ, तो मौर्य काल से। और अगर पूछ लिया जाए कि किस काल से डिज़ाइनदार बड़े-बड़े मंदिरों का निर्माण किया जाना स्टार्ट हुआ था, तो गुप्त काल से, ठीक है। तो चलिए स्टेट वाइज आपका जो है सवाल बनता है और जो जो भी फैक्ट वहाँ से मैंने सब कुछ यहाँ पे ले लिए हैं, ठीक है। एक तो आपका डायरेक्ट मंदिर का नाम दे करके आपसे पूछा जाएगा कि कहाँ स्थित है। दूसरा, उस मंदिर कुछ कुछ स्पेसिफिक मंदिर है जहाँ पर कुछ रथ यात्राएं वगैरह निकली है, या फिर वहाँ पर कोई भगवान है जो स्पेसिफिक भगवान के बारे में आपसे पूछी जाती है, सब चीज़ यहाँ पर मैंने करवा दिया भाई। तो सबसे पहले उड़ीसा स्टेट काफ़ी महत्वपूर्ण है। मंदिर के अगर बात कर लिया जाए तो सबसे पहला हम लोग उड़ीसा से देखते हैं। पहला मंदिर जो है आपका कोणार्क का सूर्य मंदिर, ठीक है। पूछा जाएगा कि कोणार्क का सूर्य मंदिर कहाँ पर है, तो आप बोलेंगे उड़ीसा में स्थित है। दूसरा चीज़, किसने इसका निर्माण किया था, तो नरसिंह देव प्रथम ने करवाया है, ठीक है। नरसिंह देव प्रथम ने और ये किस वंश के शासक थे? तो गंग वंश के शासक थे, ठीक है। और आपको ये भी याद रखना है ब्लैक पैगोडा, ठीक है, ब्लैक पैगोडा भी कहा जाता है कोणार्क का सूर्य मंदिर को। तो ये तीन फैक्ट आपको याद रखना है। कोणार्क का सूर्य मंदिर कहाँ है? उड़ीसा में। किसने निर्माण कराया? नरसिंह देव प्रथम ने। और ये कहाँ मतलब किस वंश के शासक थे? तो गंग वंश के। और इसे क्या कहा जाता है? ब्लैक पैगोडा कहा जाता है, ठीक। दूसरा जो मंदिर है आपका जगन्नाथ मंदिर। जगन्नाथ मंदिर कहाँ है? आपका उड़ीसा स्टेट में है। और ये भी आपको याद रखना है, इसका जो निर्माण किया था कलिंग के जो राजा थे अनंत वर्मन चोडगंग ने किया है, ठीक है। किस भगवान की अगर वहाँ पे बात की जाए मूर्ति है या फिर पूजा की जाती है तो आप सभी को पता है जगन्नाथ जी, श्री कृष्ण जी को हम बोलते हैं, ठीक है। तो जगन्नाथ मंदिर कहाँ स्थित है? स्थित है तो उड़ीसा में स्थित है। कलिंग के राजा अनंत वर्मन अनंत वर्मन चोडगंग ने इसका निर्माण कराया था। भगवान श्री कृष्ण की वहाँ पर मूर्ति है। अगर पूछ लिया जाए आपसे मुक्तेश्वर मंदिर, लिंगराज मंदिर और तांत्रिक योगिनी मंदिर ये कहाँ स्थित है? तो उड़ीसा में स्थित है, ठीक है। तो आपका पांच मंदिर आपको उड़ीसा से याद रखना है। एक हो गया कोणार्क का सूर्य मंदिर, ठीक है भाई, जगन्नाथ मंदिर, ठीक है, मुक्तेश्वर मंदिर, लिंगराज मंदिर और तांत्रिक योगिनी मंदिर, ये चार मंदिर आपको याद रखना है। कोणार्क का सूर्य मंदिर ब्लैक पगोड़ा कहा जाता है, नरसिंह देव प्रथम ने निर्माण कराया था और ये किस वंश से है? तो गंग वंश से है। जगन्नाथ मंदिर की अगर बात कर लिया जाए तो कलिंग के राजा अनंत वर्मन चोडगंग ने इसका निर्माण किया है और यहाँ पे कौन से भगवान की मूर्ति है? तो श्री कृष्ण की मूर्ति है। नेक्स्ट आपका जो है जम्मू एंड कश्मीर। जम्मू एंड कश्मीर में अगर पूछ लिया जाए कौन सा मंदिर है तो केवल एक मंदिर आपको याद रखना है, जो लेटेस्ट एसएससी सीजीएल का जो 2021 का जो पेपर हुआ है वहाँ पे पूछा गया था कि मातृंड मातृंड जो मंदिर है वो कौन से भगवान से समर्पित हो, तो याद रखना सूर्य मंदिर है, ठीक है। तो ऐसे भी पूछा जा सकता है कि मातृंड सूर्य मंदिर कहाँ है, तो जम्मू एंड कश्मीर में। अब देखिए, आपको अगर याद हो तो मैंने ट्रिक के माध्यम से आपको याद करवाया था जम्मू एंड कश्मीर के फेस्टिवल के बारे में। क्या बोला था कि जम्मू एंड कश्मीर की नज़र ना केवल पाकिस्तान की है बल्कि पूरे विश्व के इसके ऊपर से नज़र है, इसलिए इसको चारों तरफ से, यानी मैंने बोला था कंचोत पर्व, ठीक है, चारों तरफ से सब कोई बल लगा रहे तो अहर बल त्यौहार याद आ रहा आपको। यहाँ पर क्या कर रहे थे, जम्मू एंड कश्मीर को जीत कर वहाँ पर खीर खाना था उनको, खीर भवानी, ठीक है, खीर भवानी, अगर आपको चीज़ें याद आ रही होगी तो ठीक है। तो देखिए, मैंने जो चीज़ें आपको याद करवाई ना ट्रिक के माध्यम से, बहुत दिनों तक आप क्या कर सकते हैं ना, याद भी रख सकते हैं अगर दो तीन बार वीडियो को देख लेंगे, और साथ के साथ ऑप्शन को भी आप एलिमिनेट कर सकते हैं, और ईजी चार ऑप्शन आपके पास वहाँ पर एग्जामिनेशन में मिलते हैं, ठीक है। तो चलिए, जम्मू एंड कश्मीर में कौन सा मंदिर है, तो मातृंड सूर्य मंदिर है। इसमें मैं ट्रिक नहीं बना पाया हूँ, टाइम कम मिला मुझे इसलिए, अदरवाइज मैं आपका इसमें हेल्प कर सकता था अभी, लेकिन नहीं हो पाया मेरे से, ठीक। मध्य प्रदेश, क्योंकि सारी चीज़ मुझे कंटेंट रेडी करनी तो आज मुझे वीडियो आपको देना भी था। तो मध्य प्रदेश की अगर बात कर लिया जाए तो मध्य प्रदेश में जो मेन मंदिर है आपका खजुराहो का जैन मंदिर। खजुराहो का जैन मंदिर अगर पूछ लिया जाए कि किसने निर्माण कराया है या फिर उसके जो निर्माणकर्ता कौन है, तो चंदेल शासक जो है, चंदेल शासक मतलब चंदेल वंश के जो शासक थे धंग ने, ठीक है, धंग ने बनवाया था। कौन सा? खजुराहो का जैन मंदिर। अगर पूछ लिया कंदरिया महादेव मंदिर, अगर पूछ लिया जाए किसने बनाया था, तो विद्याधर ने, ये भी चंदेल शासक के ही राजा थे।
लक्ष्मण मंदिर अगर पूछ लिया जाए या फिर विष्णु मंदिर कहाँ स्थित है तो मध्य प्रदेश में है। ये कोमा देंगे यहाँ पे। लक्ष्मण मंदिर, विष्णु मंदिर कहाँ पर है तो मध्य प्रदेश में। किसने निर्माण कराया है कराया है तो ये भी चंदेल शासक जो है यशोवर्मन ने। तो इसमें आपको कितने मंदिर है तो चार मंदिर, खजुराहो का जैन मंदिर, कंदरिया महादेव मंदिर, विष्णु मंदिर, लक्ष्मण मंदिर। ये दो इंपॉर्टेंट है, खजुराहो का जैन मंदिर, कंदरिया महादेव मंदिर। मैं बताते चल रहा हूँ, जो लोग अगर नहीं याद कर पाएंगे इतना मंदिर को, क्योंकि ये टफेस्ट टॉपिक है भाई, इसलिए मैं पहले लिया, क्योंकि एनर्जेटिक अभी अभी रहता है स्टार्टिंग में, इसलिए आप इसे कर जाएंगे। दो तीन बार अगर देख लिए ना, खुद से रिकॉल कर लिए, बोलते चले गए ना, देखिए याद होगा जब तक नहीं बोलेंगे। कोणार्क का सूर्य मंदिर उड़ीसा, जगन्नाथ मंदिर उड़ीसा, इस तरह से ही आप चीज़ें याद रख सकते हैं। तो देखिए एक तो कोणार्क का सूर्य मंदिर, जगन्नाथ मंदिर, मुक्तेश्वर मंदिर और लिंगराज मंदिर, ये चार मंदिर आपको याद रखना ही पड़ेगा उड़ीसा से। साथ के साथ ये जो फैक्ट मैंने लिखा है, जहाँ भी फैक्ट लिखा वो आपको याद रखना ही पड़ेगा। इसमें भी आपको खजुराहो का जैन मंदिर, कंदरिया महादेव मंदिर, ये दो मंदिर, I hope आपको ये तीनों स्टेट के अभी तक याद हो गए होंगे, क्योंकि मैंने इतने बार बोल दिया। महाराष्ट्र की बात करें, महाराष्ट्र में जो मंदिर है आपका कैलाश मंदिर, ठीक है, ये महाराष्ट्र में भी आपको मिलेगा और मैं अभी आपको एक स्टेट में और भी बताऊंगा, वहाँ पर भी आपको कैलाश का मंदिर मिलेगा। लेकिन ये जो कैलाश मंदिर है ये महाराष्ट्र में स्थित है, जो एलोरा के कैलाश मंदिर औरंगाबाद में, ये औरंगाबाद में स्थित है। और इसको जो बनवाया था किसने, तो राष्ट्रकूट वंश के जो शासक थे नरेश कृष्ण प्रथम ने, ठीक है। तो याद रखेंगे नरेश कृष्ण प्रथम ने बनवाया था किसको, कैलाश मंदिर को। कहाँ पर स्थित है, तो औरंगाबाद में ये, ठीक है। तो याद रखिएगा कैलाश मंदिर अगर पूछता है औरंगाबाद की कैलाश मंदिर का निर्माण किसने कराया था, तो राष्ट्रकूट वंश के शासक जो है नरेश कृष्ण प्रथम ने। आंध्र प्रदेश की अगर बात कर लिया जाए तो आंध्र प्रदेश में अगर पूछा जाए कि वैष्णव मंदिर कहाँ स्थित है, तो नेल्लोर जिला जो है आपका वैष्णव मंदिर आपका स्थित है आंध्र प्रदेश में। लेपाक्षी मंदिर हो गया, तिरुपति वेंकटेश्वर मंदिर, तो ये तीन मंदिर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वैष्णव मंदिर, ठीक है, वैष्णव मंदिर विष्णु जी की है वहाँ पर मंदिर, और लेपाक्षी, लेपाक्षी, ठीक है, लेपाक्षी मंदिर, तिरुपति वेंकटेश्वर मंदिर, तो ये तीनों मंदिर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, तिरुपति वेंकटेश्वर मंदिर और लेपाक्षी मंदिर। केरला की अगर बात कर लिया जाए, केरला राज्य में कौन सी मंदिर स्थित है, तो दो मंदिर आपको ये दोनों आसान है इसलिए आप इजी भी याद रख सकते हैं। एक तो है पद्मनाभ स्वामी मंदिर और सबरीमाला मंदिर, ठीक है, पद्मनाभ स्वामी मंदिर, पद्मनाभ स्वामी मंदिर और सबरीमाला मंदिर। चलिए मैं रिकॉल करवा दूं, आंध्र प्रदेश में कौन कौन सा है, लेपाक्षी मंदिर हो गया और तिरुपति वेंकटेश्वर मंदिर। वैष्णव मंदिर जो आपका नेल्लोर जिला में स्थित है। महाराष्ट्र में मैंने बोला कैलाश मंदिर कहाँ है, एलोरा के कैलाश मंदिर, ये एलोरा की कैलाश मंदिर है, ठीक है, जो औरंगाबाद में स्थित है। और ये जो निर्माणकर्ता कौन है, तो राष्ट्रकूट वंश के शासक नरेश कृष्ण प्रथम ने बनवाया था। नेक्स्ट असम में आपको ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कामाख्या मंदिर, अंबुबाची मेला मैंने बताया भी था। असम में आपको असीम बोला था, जो आपने एक असीम बहू ले आया था, बोहांग बिहू ले आया था, जिसका क्या था वो बोराते रहती थी, बोरांग, ये सब चीज़ मैंने आपको करवा रखा भाई फेस्टिवल, तो आपको ज़रूर से देख लेना चाहिए।
नेक्स्ट कर्नाटक, ये अंबुबाची मेला यही मंदिर में ही लगता है, कामाख्या मंदिर में। Karnataka very very important state for temple, अगर पॉइंट ऑफ व्यू से बात किया जाए तो यहाँ पर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके टेंपल मिलते हैं। एक तो है विरूपाक्ष मंदिर, भगवान शंकर की है, और किसने इसका निर्माण करवाया था तो कृष्णदेव राय ने, ठीक है, कृष्णदेव राय ने इसका निर्माण करवाया था। एक आ, उसके बाद जो मंदिर आपका मुद्देश्वर मंदिर, ठीक है, मुद्देश्वर मंदिर, चेन्ना केशवा मंदिर, हजारा राम मंदिर जो आपके हम्पी में है, और गोमतेश्वर मंदिर सुरन बेला गोला में ये आपका जो मंदिर है। और ये जो मतलब कौन से धर्म से संबंधित है तो जैन तीर्थ स्थल है, ठीक है, जैनों का ये तीर्थ स्थल या फिर जैनिज्म रिलीजन का ये टेंपल है। तो कर्नाटका में कौन कौन से मंदिर हो गया, विरूपाक्ष मंदिर शंकर भगवान के मंदिर है, कृष्णदेव राय ने निर्माण करता है इसके। मुद्देश्वर मंदिर, चेन्ना केशवा मंदिर, हजारा राम मंदिर जो हम्पी में स्थित है, कर्नाटका के हम्पी में स्थित है हजारा राम मंदिर, क्योंकि ऑप्शन में कर्नाटका नहीं दिया था एनटीपीसी में, हम्पी दिया हुआ था, इसलिए कंफ्यूजन में थे लोग। तो याद रखिएगा हम्पी रहे चाहे कर्नाटक रहे, आपको पता होना चाहिए ये दोनों एक ही जगह है। गोमतेश्वर मतलब कि कर्नाटका में ही है आपका हम्पी। गोमतेश्वर मंदिर जो है आपका श्रवण बेलगोला, और ये कौन से धर्म से संबंधित है तो जैन तीर्थ स्थल है, ठीक है, यानी कि जैनिज्म का ये मंदिर है। नेक्स्ट तेलंगाना की अगर बात कर लिया जाए तो भद्रकाली मंदिर और रामपा मंदिर, भद्रकाली मंदिर और रामपा मंदिर, ये दो मंदिर आपको याद रखना तेलंगाना से, भद्रकाली मंदिर और रामपा मंदिर। नेक्स्ट राजस्थान में जो मंदिर है दिलवारा, ये बहुत बार पूछा गया, दिलवारा जैन टेम्पल कहाँ है तो माउंट आबू में। किसने निर्माण कराया था तो वस्तुपाल और तेजपाल नामक दो भाइयों ने 1231 में बनवाया था। हरियाणा में जो मंदिर है इंपॉर्टेंट स्थानेश्वर मंदिर, और हिमाचल प्रदेश की एक मंदिर आपको याद रखना है नागरकोट मंदिर, ठीक है, नागरकोट मंदिर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट तमिलनाडु, इतने इंपॉर्टेंट आपके लिए ये है, सोच सकते हैं कि देखिए कितना टेम्पल आपकी एग्जामिनेशन में पूछा गया। तमिल तमिलनाडु में अगर पूछ लिया जाए तो पहला कैलाशनाथ मंदिर, देखिए यहाँ पर भी कैलाशनाथ मंदिर मिला और मैंने आपको महाराष्ट्र में भी याद करवाया, तो वो था एलोरा की, ठीक है, कैलाशनाथ मंदिर। लेकिन ये कहाँ की है, कांचीपुरम जो तमिलनाडु में स्थित है, और वो कहाँ थी, एलोरा की कैलाशनाथ मंदिर कहाँ पे वो है, महाराष्ट्र में। तो ये कैलाशनाथ मंदिर जो है कांचीपुरम में कहाँ पर स्थित है तो वेदवती, वेदवती नदी पर स्थित है। ये बहुत बार पूछा, देखिए ये भी पूछा था किस नदी पर स्थित है, कहाँ है, कांचीपुरम, कांचीपुरम में। और ये कैलाशनाथ मंदिर कहाँ है तो तमिलनाडु में। तो देखिए तमिलनाडु भी ऑप्शन में मिल सकता है, कांचीपुरम भी हो सकता है, तो ये पता होना चाहिए आपको। ये है मुक्वेश्वर मंदिर, देखिए ये मुक्वेश्वर मंदिर है और अभी मैंने आपको करवाया था मुद्देश्वर मंदिर, ठीक है, ये मैंने बताया है कर्नाटका में मुद्देश्वर मंदिर, ठीक है, और ये है आपका मुक्वेश्वर। तो ये कंफ्यूजन वाला थोड़ा सा नाम है इसलिए याद रखिएगा, मुक्वेश्वर बोला जाएगा तो ये तमिलनाडु में है, कहाँ, कंची कांचीपुरम में। नेक्स्ट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट राज राजेश्वर मंदिर, या फिर इसे ही कहा जाता है बृहदेश्वर मंदिर, जो कहाँ स्थित है तो तंजोर में स्थित है, और तंजोर जो है केवरी नदी के किनारे, ठीक है, सॉरी कावेरी नदी के किनारे जो स्थित है, कावेरी नदी के किनारे स्थित है ये।
दूसरी जो मंदिर है मीनाक्षी मंदिर, जो कहाँ स्थित है तो मदुरई में स्थित है, वेगई नदी के किनारे स्थित है। कहाँ स्थित है तो वेगई नदी के किनारे स्थित है। नेक्स्ट महाबलीपुरम के स्मारक जो है इस शहर का जो निर्माण, ये एक मतलब कि सिटी है जो काफ़ी मतलब बड़े बड़े स्मारक बनाए गए थे। महाबलीपुरम के स्मारक है जो जिसके नाम से जाना जाता है। तो डायरेक्ट आपसे पूछा जाता है महाबलीपुरम के स्मारक कहाँ है, तो आप बोलेंगे तमिलनाडु में। और इस शहर का जो निर्माण किया था किसने किया था, तो नरसिंह वर्मन प्रथम ने किया था। नेक्स्ट मंदिर नागेश्वर मंदिर, और उसके बाद वाला जो मंदिर है आपका गंगे कोंड चोलपुरम मंदिर, जिसने राजेंद्र राजेंद्र चोल प्रथम ने इसका निर्माण करवाया था। गंगे कोंड चोलपुरम मंदिर कहाँ स्थित है, तो तमिलनाडु में स्थित है। नेक्स्ट मंदिर जो है नटराज मंदिर, जड़गड़ेश्वर मंदिर। जड़गड़ेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है, तो तमिलनाडु में है। मंगलेश्वर मंदिर कहाँ है, तो तमिलनाडु के कांचीपुरम में स्थित है। चोलेश्वरम मंदिर, एरावतेश्वर मंदिर और कंचलपुरम मंदिर, ये सभी मंदिर आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मैं बोल रहा हूँ, तो किसी तरह से भी आपको याद करना पड़ेगा, कोई ना कोई ट्रिक आपको लगाना होगा। या मैं मैं कोशिश कर रहा हूँ एक ट्रिक की वीडियो मैं ले आऊँ टेम्पल की, छोटी छोटी वीडियो मैं हर स्टेट की मैं बना दूँ, ठीक है। बाकी आप एक बार कमेंट करिए भाई, अगर अच्छा लगता है वीडियो, अगर अच्छा लग रहा है तो लाइक करिए, अपने दोस्तों तक शेयर करिए। एसएससी के एस्पिरेंट हो चाहे रेलवे के एस्पिरेंट हो, वहाँ तक वीडियो को पहुँचाइए एक बार। तो तमिलनाडु का मैं एक बार फिर से रिकॉल कर रहा हूँ, कैलाशनाथ मंदिर, मुक्केश्वर मंदिर, राजराजेश्वर मंदिर जिसे बृहदेश्वर मंदिर भी कहा जाता है, मीनाक्षी मंदिर, महाबलीपुरम के स्मारक, नागेश्वर मंदिर, गंगे कोट चोलपुरम, नटराज मंदिर, जल गणेश्वर मंदिर, मंगलेश्वर मंदिर, चोल चोलेश्वरम मंदिर, एरावतेश्वर मंदिर और कंचलपुरम मंदिर। नेक्स्ट जो आपका आता है गुजरात। गुजरात की अगर बात कर लिया जाए तो पालीताना मंदिर कहाँ है, तो गुजरात में स्थित है। किस धर्म से संबंधित है, तो जैन धर्म से संबंधित है। कौन सी यहाँ पर दूसरी मंदिर जो आपकी सूर्य मंदिर है, द्वारिकाधीश। द्वारिकाधीश मंदिर कहाँ है, तो गुजरात में। ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है सूर्य मंदिर और पालीताना। एक तो मातृंड सूर्य मंदिर जो जम्मू एंड कश्मीर में, ये केवल सूर्य मंदिर पूछा जाएगा, ठीक है। द्वारिकाधीश मंदिर कहाँ है, तो गुजरात में स्थित है। नेक्स्ट पंजाब। पंजाब की अगर बात कर लिया जाए तो स्वर्ण मंदिर कहाँ स्थित है, तो पंजाब में स्थित है। निर्माण किसने किया है, तो अर्जुन देव ने क्या किया था निर्माण इस, इस स्वर्ण मंदिर की। लेकिन आपसे पूछा जाएगा कि जो अमृतसर है, ठीक है, रामदास ने इस शहर को बसाया था और ये शहर को बसाने के लिए जो जगह दिया था किसने दिया था, तो अकबर ने इसके लिए जगह दिया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके हिस्ट्री में ये सवाल पूछे जाते हैं, इसलिए मैंने यहीं पर इंक्लूड कर दिया है। स्वर्ण मंदिर जो है कहाँ स्थित है, पंजाब में है। निर्माण किसने किया, अर्जुन देव ने। कहाँ है, तो अमृतसर में है, मतलब पंजाब के अमृतसर में है। अमृतसर शहर के निर्माण किसने किया था, तो रामदास ने किया था। और इस शहर को बसाने के लिए जगह किसने दिया था, तो अकबर ने दिया था। नेक्स्ट महाराजा रंजीत सिंह ने गोल्डन, अच्छा ये जो स्वर्ण मंदिर जो है इस पर जो गोल्डन आप जो रंग देखते हैं किसने चढ़ाया था, तो महाराजा रंजीत सिंह ने चढ़ाया था, ठीक है। नेक्स्ट मियाँ, देखिए इसी स्वर्ण मंदिर से ही सवाल आपका बनता है कि ये जो मियाँ मंद, जो जो बनाया गया था किस समय बनाया गया था, मतलब कौन से सूफी संत थे, तो मियाँ मीर जो सूफी संत थे उस समय इसकी नींव रखी गई थी स्वर्ण मंदिर की। तो देखिए स्वर्ण मंदिर से कितना इंपॉर्टेंट फैक्ट बनता है। पहला कि ये कहाँ है, पंजाब में। पंजाब में कहाँ, तो अमृतसर में। अमृतसर शहर का निर्माण किसने किया, रामदास ने। इसके लिए जगह किसने दिया, अकबर ने। और इसके निर्माणकर्ता कौन है, तो अर्जुन देव है। उसके बाद गोल्डन जो रंग चढ़ाया किसने, महाराजा रंजीत सिंह ने। और कौन से सूफी संत के समय ये नींव रखी गई थी, तो मियाँ मीर सूफी संत के समय, ठीक। नेक्स्ट बिहार का एक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट महाबोधि मंदिर हमेशा पूछा जाता है, ये important Temple है आपके लिए, बुद्धिज्म टेम्पल है, लोकेटेड इन बोध गया। नेक्स्ट सत्तरवां और दशावतार मंदिर, और फाइनली ये खत्म होता है हमारा। उत्तर प्रदेश का जो फेमस आपका टेम्पल जो आपसे पूछता है दशावतार मंदिर कहाँ स्थित है, तो आप बोलेंगे उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो I hope आपको चीज़ें समझ में आ गई होगी कि देखिए ये जो अभी लेटेस्ट आपके जो पैटर्न में जो पूछा गया है टीसीएस में, TCS के द्वारा एसएससी में और आपके एनटीपीसी में और ग्रुप डी में अभी फ़िलहाल यही पेपर ही हुआ है जो टीसीएस ने कंडक्ट करवाया है, तो वो सारा चीज़ मैंने यहाँ इंक्लूड कर दिए हैं। उसके अलावा जो फैक्ट बन सकते थे वो भी मैंने कोशिश की है कि आपको पूरा करवा दूँ। बस अब ये है कि कम से कम दो तीन बार अगर आप इसे रिकॉल करेंगे तो चीज़ें याद हो जाएगी। तो चलिए मिलेंगे अगले नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए धन्यवाद।